प्रियंका चोपडा से लेकर जैकलीन फर्नांडिश, श्रद्धा कपूर, सोनम कपूर, निम्रत कौर, लेजा हेडन और काजूल ये सभी बॉलिवुड इश्टार नीरा मोदी की जूलेरी में दिख चुकी है नीरा मोदी हाई प्रोफाइल सोसाइटी का जाना माना नाम है लेकिन अब PNB गोटाले ने वॉलिवुड में ही हलचल मचा दी है इनके जूलिरी ब्रेंड के लिए प्रियंका चोपडा से लेकर देश विदेश की कई जानी मानी हस्तियां एड करती थी अब एक तरब 2016 में नीरा मोदी ब्रेंड से जुड़ी प्रियंका चोपडा एड का भुगतान ना करने पर कॉन्ट्रेक्ट कैंसल करने के लिए कानूनी सलाह ले ली है वहीं रिशी कपूर ने ट्रेट कर पूँचा कि 2011 में इतने बड़े लोन की अब तक जाज क्यों नहीं हुई वहीं इसकी आगे रिशी कपूर ने कहा कि कपाट से और कई कंकाल निकलने बाकी है आपको बता दे कि नीरामोदी पंजाब नेशनल बैंक से करीब 11,300 करोड रुपए के लोन से जुड़े कीस में फसे हुए है इसी के चलते एक्टर रिशी कपूर ने क्रीट कर सवाल उठाए इस गोटाले को देश में अब तक का सबसे बड़ा गोटाला क्यों बताया जा रहा है रिशी कपूर ने यह भी लिखा कि मुझे बास समझ नहीं आ रही कि एक बैंक साल 2011 में किसी को 11,300 करोड रुपए का लोन देता है और इस पर अब तक इतने सालों से कोई जांच आखिर क्यों नहीं हुई इससे यह सावित होता है कि जो भी चमक रहा है वो सिर्फ हीरा नहीं है बलकि कपाट से कई कंकाल अभी और निकलने बाकी है फ्रियंका चोपडा ब्यापारी निरमोदी के ब्रेंड के साथ 2016 में बतोर ब्रेंड एम्बेस्टर जुड़ी प्रियंका के वक्ता ने कहा कि वयान जारी कर रहा है फ्रेंका चौपडा ने नीरा मोदी पर कोई केस नहीं किया है बलकि वो कॉंट्रेक्ट कैंसिल करने के लिए कानूनी सलाह ले रही है आपको बता दे कि इससे पहले घवर आई थी कि एड का भुग्दान ना करने पर नीरा मोदी को फ्रेंका ने कानूनी नोटिस भेजा है इनकी जूलिरी में फिल्में 50 सेट्स आफ ग्रे की एक्ट्रेस डकोटा जॉंसन्स टाइटैनिक की रोज जानी की केट विसलेट और विक्टोरिया सेक्रेट मॉडल रह चुकी रोजी भी नजार आ चुकी है नीरा मोदी ने 2010 में अपने नाम से डायमेंड कमपनी बनाई थी 48 वर्षी नीरा मोदी मश्यूर डायमेंड ब्रोकर परिवार से तालुकात रखते हैं नेरब मोधी दो बड़ी डायमेंड कमपनियों के मालिक है, एक का नाम फारेश्टार डायमेंड कमपनी है और दूसरी नेरब मोधी डायमेंड कमपनी है, उनके देश-विदेश में कई बड़े श्टोर है, उनकी कमपनी अर्वों का कारुबार करती है, यही नहीं, 2017 में फोर झाल